Hello everyone, this is Suman Bhakar once again welcome you all in today's Hindi class. आज की क्लास में हम अनेक शब्दों के लिए एक शब्द की BOOK EXERCISE को करेंगे। हमारी पिछली क्लास में हमने इसका इंट्रोडक्शन कर लिया था, जिसमें हमने पढ़ा कि अनेक शब्द के स्थान पर हम एक शब्द का प्रयोग करते हैं ताकि भाषा सरल और स्पष्ट बन सके। I hope यहाँ तक आपको कोई किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और आपने इन सारे शब्दों को याद भी कर लिया होगा। अब आज हम यहाँ से शुरू करते हैं अभ्यास कार्य। नीचे बने चित्रों से उसकी, उनके सही नाम तक रेखा खींचो। आप लोगों को चित्र देखकर पहचानना है कि वो जो काम कर रहा है उसके अनुसार वो कौन है। क्लियर? तो पहला चित्र धोबी का है, दूसरा सुनार, तीसरा विद्यार्थी, चौथा हलवाई। इस तरीके से आप रेखा खींचकर इनको आपस में जोड़ सकते हैं। ये काम आपको बुक में ही करना है और इस लेसन से रिलेटेड कोई भी वर्क आपको नोटबुक में नहीं करना है। Clear? Then question number two, नीचे लिखे वाक्य पढ़ो और कोष्टक में से सही शब्द चुनकर लिखो। क्लियर? कोष्टक हम बोलते हैं जो ब्रैकेट होते हैं उसको हम कोष्टक बोलते हैं। उसके अंदर दो दो शब्द दिए हुए हैं, उनमें से आपको एक सही शब्द चुनकर लिखना है अकॉर्डिंग टू द सेंटेंस। जो वाक्य दिया है उसमें कौन सा प्रॉपरली उसमें आ, कौन सा करेक्ट वर्ड आएगा उसके अकॉर्डिंग। क्लियर? तो पहला है, सुखीराम ने खेत में बीज बो दिए, वह कौन है? वह किसान है। दूसरा, ईशा कक्षा में प्रथम आती है, वह बहुत परिश्रमी है। अगर आलसी होती तो वो प्रथम नहीं आती क्योंकि वो मेहनत ही नहीं करती। तीसरा है, सैनिक देश की रक्षा करते हैं। क्लियर? अभिनेता का काम रक्षा करने का नहीं होता है, तो देश की रक्षा करने का काम किसका होता है? सैनिक का। फिर है, गांधी जी ने विदेशी वस्तुएं छोड़ने को कहा। विदेशी वस्तुएं छोड़ने को कहा ताकि स्वदेशी वस्तुएं ज्यादा यूज में ले सके और अपने देश को उससे फायदा हो। फिर है, नीम के पेड़ पर निबोरियां लगती है। क्लियर? जो नीम के पेड़ के फल होते हैं उसको हम निबोरिया बोलते हैं, फलियां नहीं बोलते। माँ ने सुनार से गहने बनवाए।
रामू कपड़े धोने का काम करता है, वह धोबी है। अजय मेरे साथ पढ़ता है, वह मेरा सहपाठी है। फिर है नीचे लिखे वाक्य पढ़ो और सही शब्द चुनकर दिए गए स्थान पर लिखो। अब जो भी शब्द आपको यहाँ पर दिए गए हैं उनमें से आपको चुनकर यहाँ पे लिखना है। एग्ज़ाम में जब आपके ये क्वेश्चंस आएंगे तब आपको हिंट के लिए ये शब्द नहीं दिए जाएंगे, आपको ये सारी चीज़ें याद होनी चाहिए। क्लियर? जो ना डरे निडर, नाच करने वाला नर्तक, दूसरे देश की वस्तु विदेशी, विद्या पाने वाला विद्यार्थी, जो चित्र बनाए चित्रकार, जो मांस खाता हो मांसाहारी, जो शिकार करता हो शिकारी, जो लालच करे लालची। तो बच्चों आज आपको यही कार्य अपने बुक में कंप्लीट करना है। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद।